बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री jitan ram manjhi ने tejashwi yadav के MY-BAAP वाले समीकरण पर रविवार को तंज कसा। गया में आयोजित हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के जिला स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन को मांझी संबोधित कर रहे थे। आरजेडी को MY-BAAP की पार्टी बताने पर उन्होंने कहा कि तेजस्वी ने भाई भौजाई और बहनों बहनोई की पार्टी बना ले, लेकिन उनको सीट मिलने वाली नहीं है। बिहार में सभी 40 सीट जीतेंगे एनडीए। jitan ram manjhi ने कहा कि बिहार की 40 की 40 सीट एनडीए की झोली में जाने वाली है। हम पार्टी के कार्यकर्ता तैयार हैं इसको लेकर। गया लोकसभा की सीट किसी को भी मिले निश्चित रूप से जिताने के लिए तैयार हैं। तेजस्वी की ओर से दिए गए इस बयान पर 17 महीने विकास हुआ है। इस पर मांझी ने कहा कि उन्हें लोकतंत्र का ज्ञान नहीं है। मुख्यमंत्री मंत्रिमंडल का मुख्य होता है, सिर्फ नौकरी देने की बात क्यों कर रही हैं? सारी जमीन हड़प कर उनके जो कार्यकर्ता रखे हुए हैं उसको क्यों नहीं निराकरण कर रहे? आगे हमला करते हुए मांझी ने कहा कि अस्पतालों में डॉक्टर की प्रतिनियुक्तियों क्यों नहीं करवा दी, सिर्फ शिक्षक पर क्यों बोल रही हैं? तो इसका प्लान तो पहले से बना हुआ होगा। सब काम nitish kumar ने किया है। आरजेडी में भगदड़ मची हुई है, वहां कोई डेमोक्रेसी नहीं है, राजनीतिक ज्ञान रखने वाले नहीं है, शिक्षा का ज्ञान रखने वाले नहीं है, डेमोक्रेसी विचार वाले विधायक आरजेडी में बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। यही कारण है कि वह लोग बीजेपी ज्वाइन कर रही हैं। कार्यकर्ता के सामने nitish kumar पर भी jitan ram manjhi ने निशाना साधा। कहा कि बार बार कहते थे कि jitan ram manjhi को मुख्यमंत्री बनाया तो सूद के साथ nitish kumar को वापस भी कर दिए। अगर हम चापलूस होते तो 9 महीना सीएम बने, सीएम और बने होते, ये बात उन्होंने साफ कही। लेकिन जिस तरीके से tejashwi yadav अपने MY-BAAP समीकरण के जरिए लोकसभा चुनाव 2024 में बिहार में ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या को अपना वोट बनाना चाहते हैं, उससे साफ पता चला है कि उनका सियासी समीकरण किस ओर बैठता नजर आ रहा है। लेकिन jitan ram manjhi जो एक समय पर चर्चा इस बात की थी कि महागठबंधन उनको मुख्यमंत्री का पद ऑफर कर रहा है अगर वह साथ आ जाते तो, लेकिन jitan ram manjhi ने उस ऑफर को ठुकरा दिया था। अब jitan ram manjhi ही तेजस्वी के कहीं ना कहीं घमंड को चूर चूर करते नजर आ रही हैं।